यूँ तो बच्चों का मन पढ़ाई में न लगना एक सामान्य बात है, लेकिन अगर यह समस्या कुछ ज़्यादा ही है तो माता-पिता के लिए चिंता का कारण भी बन जाता है। बच्चों की पढ़ाई को लेकर माता-पिता का चिंतित होना गलत भी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हर पेरेंट्स अपने बच्चों का उज्जवल भविष्य चाहते हैं। इसी चाह में कई बार वे बच्चों के पढ़ाई में मन न लगने के कारण को समझ भी नहीं पाते हैं और उन पर दबाव बनाए रखते हैं। इसी का नतीजा होता है कि बच्चों का चिड़चिड़ा होना, पढ़ाई से दूरी बन जाना। आज के इस वीडियो में हम न सिर्फ बच्चों का पढ़ाई में मन न लगने के कारणों पर गौर करेंगे, बल्कि बच्चों का मन पढ़ाई में लगाने के उपाय भी बताएंगे। तो इस वीडियो को आप लोग पूरी तरह से ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले जो है आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर बच्चे का पढ़ाई में नहीं मन न लगने का कारण होता क्या है। तो इसके कुछ कारण भी होते हैं जिन्हें हमें एक बार तो गौर करना ही चाहिए। तो सबसे पहली जो बात है, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं, जैसे बढ़ता वजन, कोई भी बीमारी या फिर अस्थमा या फिर सफोकेशंस या फिर दिमाग तेज़ न होना, लर्निंग पावर का कमज़ोर होना, भावनात्मक समस्याएं होना, जैसे माता-पिता के झगड़े होना, घर पे अगर इस तरह का कुछ होता है तो इस बात से भी बच्चों के मन में एक डर आता ही है। तो गाइस, डर डर भी एक बहुत ही बड़ा फैक्टर होता है और इस डर को लेकर के मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में उस वीडियो का लिंक भी दिया गया है, आई बटन पे भी आप लिंक देख सकते हो, तो उसको एक बार ज़रूर देखिएगा। घर का माहौल ठीक ना होना, ये भी एक कारण होता है बच्चों के पढ़ाई में मन ना लगने का। इसके अलावा भी बच्चों में होने वाले सामान्य मानसिक विकार भी होते हैं, इसमें बच्चे में एकाग्रता की कमी देखी जा सकती है। मनोरोग संबंधी विकार भी होते हैं, जैसे कि डिप्रेशन होता है, एंजाइटी होता है, थकान और नींद पूरी न होना भी एक कारण हो सकता है कि बच्चे का पढ़ाई में मन न लगे। इसके अलावा बच्चों का जो मन होता है वो बहुत ही ज़्यादा कोमल और चंचल होता है। ऐसे में उन पर कोई भी किसी भी तरह का कोई भी जोर ज़बरदस्ती करके उनसे कुछ भी करवाना बिल्कुल भी सही नहीं होता है। ख़ास तौर पर जब बात पढ़ाई की की जाए तो ऐसे में बच्चों का पढ़ाई में मन न लगाने के लिए भी आपका जो है आप ही की गलती हो सकती है। और बच्चों का मन पढ़ाई में न लगने के तो एक या दो नहीं बल्कि दस दस कारणें होती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं वो दस कारण, और अगर हम उनको उनको ठीक कर पाएँ तो हमारे बच्चों का पढ़ाई में मन लगना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो सबसे पहला जो पॉइंट निकल कर सामने आता है, जी हाँ गाइस, बच्चों के प्रयास जो भी बच्चे प्रयास करते हैं उसका हम सपोर्ट करें, सराहना करें। इससे क्या होता है कि बच्चों का जो है मनोबल ऊंचा होता है। और इसके बाद जैसे मान लो यार कुछ भी बच्चे अगर आप ट्राई कर रहे हैं तो आप उनको सपोर्ट करें, आप उनको और अच्छे से करने को मतलब सिखाएं, या फिर जो भी उन्होंने किया है उसमें ही आप अपने आप को खुश दिखाएं, ताकि बच्चे को अपने आप पे ही गर्व हो जाए। और ऐसे में जो है बच्चों का जो है एक ट्रस्ट जागता है और उनको एक कॉन्फिडेंस भी मिल जाता है। दूसरा, बच्चों की नींद का खास ख्याल रखें। जी हाँ गाइस, बच्चे का अगर माइंड ही थका हुआ होगा तो वो पढ़ाई कैसे करेंगे। बच्चों को लगातार कुछ भी व्यायाम, एक्सरसाइजेज वगैरह करवाते रहना चाहिए सुबह सुबह। इसके साथ साथ हेल्दी डाइट्स अपने बच्चों को देने की कोशिश कीजिए। पढ़ाई के लिए सही जगह का चयन करें। तनाव से मुक्त रखें बच्चों को। मानसिक विकास के लिए गाइस बच्चों का खेलना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो बच्चों को खेलने के लिए कुछ भी करें, मगर खेलने के लिए उनकी, उनके पास जो है सुविधाएं दीजिए, उनके साथ खेलें। इसके साथ साथ घर का माहौल आपको बिल्कुल ही ठीक रखना होगा। और इसके साथ साथ आप अपने बच्चों का जो है टाइम टेबल सेट कर लें। टाइम टेबल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बच्चे अपने टाइम टेबल के हिसाब से चलते हैं, उनका जो अभी से जो आदत लगती है उस हिसाब से ही वो काम करते हैं। तो बच्चों का जो पढ़ाई करने का जो टाइम होता है, आइदर वो दिन हो या शाम हो या रात हो, what ever it is, कुछ भी हो, लेकिन बच्चों का जो है टाइम टेबल फिक्स करें, पढ़ाई का भी टाइम टेबल फिक्स करें और खेलने का भी टाइम टेबल ज़रूर फिक्स करें। इन कुछ उपायों को करने के बाद आपका बच्चा भी अच्छी तरह से पढ़ाई कर पाएगा। तो गाइज़ इस वीडियो से हमने आज के इस वीडियो से हमने ये जाना कि बच्चों का पढ़ाई में मन कैसे लगाएं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें बताना नीचे कमेंट करके। फिलहाल गाइज आज के बस इतना ही। Thanks for watching this videos guys, bye bye and take care.
Open for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Love, give me light to find. I long for your company.